नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Sangeeta's pen में। आज का वीडियो बहुत ही खास है क्योंकि आज के इस वीडियो में बात करूंगे भाई बहनों के प्रेम के त्योहार रक्षाबंधन के बारे में, क्योंकि 2024 में रक्षाबंधन का पर्व बहुत नज़दीक आ चुका है। अगस्त के महीने में रक्षाबंधन का पर्व है और इस बार रक्षाबंधन पर भद्रा काल रहेगा या नहीं रहेगा, कौन कौन से शुभ संयोग हैं, राखी बांधने का क्या मुहूर्त है, इन सभी विषयों पर बात करेंगे और कब से कब तक भद्रा काल है, रक्षाबंधन कितने बजे से कितने बजे तक बांधी जाएगी, छह शुभ संयोग क्या हैं, इन सभी के विषय में बात करूंगी। रक्षाबंधन की कहानी क्या है, इस विषय में मेरे चैनल पर वीडियो ऑलरेडी है, आप देख सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। वीडियो थोड़ा भी उपयोगी लगे तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में अपनी राय दें। आप सभी भाई बहनों को रक्षाबंधन की ढेर सारी शुभकामनाएं। आप सभी का रक्षाबंधन बहुत ही हर्षोल्लास से बने, आप सभी भाई बहनों में प्यार मोहब्बत बने रहे। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, ऑल बटन प्रेस करें, कमेंट में जय माता दी, हैप्पी रक्षाबंधन अवश्य लिखें। रक्षाबंधन का त्योहार हर साल श्रावण मास की पूर्णिमा यानी कि सावन का जो महीना होता है, सावन के महीने की पूर्णिमा तिथि पर मनाया जाता है और श्रावण पूर्णिमा तिथि को भद्रा रहित शुभ मुहूर्त में ही रक्षाबंधन का पर्व मनाते हैं। राखी बांधना शुभ माना जाता है जब भद्राकाल नहीं होता, क्योंकि भद्राकाल अशुभ समय होता है। भद्राकाल के विषय में भी मेरे चैनल पर डिटेल में वीडियो है, आप देख सकते हैं। इस समय में बहनें अगर अपने भाइयों की कलाई पर राखी बांधती हैं तो बहुत अशुभ प्रभाव पड़ता है भद्राकाल में। और इस साल 2024 में रक्षाबंधन पर छह शुभ संयोग बन रहे, लेकिन इन शुभ संयोगों में से कुछ समय पर भद्राकाल भी है, जिससे राखी का जो हर्षोल्लास है थोड़ी फीका सा लगेगा, लेकिन कुछ शुभ संयोग भी हैं। कई विद्वानों का मत यह है कि भद्राकाल का असर इतना नहीं रहेगा, क्योंकि इस भद्राकाल को पाताल भद्रा कहा जा रहा है, तो इसका धरती पर असर कम रहेगा ऐसा मान रहे, लेकिन आम लोगों में इसे शुभ कार्यों के लिए नहीं माना जाता है। तो विद्वानों का कहना अपनी जगह ठीक है, लेकिन जो हमारे मन में एक धारणा होती है भद्राकाल को लेके, तो मन नहीं करता उस समय पर रक्षाबंधन का पर्व मनाने का, भाई की कलाई पर राखी बांधने का। वैसे भी तो हर भाई बहनों की खुशहाली से जुड़ा हुआ होता है, तो इन शुभ संयोगों की भी बात करते हैं और रक्षाबंधन बांधने के शुभ मुहूर्त की भी बात करती हूँ और भद्राकाल कब से कब तक है, इन सभी विषयों में मैं आगे वीडियो में बात करती हूँ, तो वीडियो को बिना स्किप किए देखें। अगर कैलेंडर के अनुसार बात करें तो इस बार 19 अगस्त को सोमवार को सुबह 3 बजे से सावन पूर्णिमा तिथि का आरंभ हो जाएगा और 19 अगस्त को ही रात ग्यारह बजकर पचपन मिनट पर पूर्णिमा तिथि खत्म होगी। सूर्योदय की तिथि के अनुसार अगर हम बात करें तो जो रक्षाबंधन का त्योहार होगा वो 19 अगस्त को ही मनाया जाएगा। शुभ संयोग की अगर बात करें तो इस साल रक्षाबंधन पर छह शुभ संयोग हैं, इनके विषय में मैं कह ही चुकी हूँ, जिसके कारण राखी का त्योहार बहुत ही शुभ फलदायी होगा। राखी के दिन राजपंचक योग, सावन सोमवार, सावन पूर्णिमा का व्रत और सर्वार्थ सिद्धि योग, रवि योग और शोभन योग बन रहे हैं। इन छह शुभ योगों के कारण ही रक्षाबंधन का त्योहार बहुत ही विशेष है। ऐसा बहुत कम देखने को मिलता है कि रक्षाबंधन के त्योहार पर इतने सारे शुभ संयोग बने। अब बात करते हैं कौन कौन सा शुभ संयोग कब है। राजपंचक योग की अगर हम बात करें तो राजपंचक योग शाम सात बजे से शुरू होगा और अगले दिन पाँच बजकर तिरपन मिनट सुबह तक रहेगा। सोमवार को शुरू होने वाला राजपंचक बहुत शुभ होता है। इसके शुभ प्रभाव से आप प्रॉपर्टी या सरकारी कार्यों में बहुत सफलता पाते हैं। सावन सोमवार तो बहुत ही शुभ है, सावन का लास्ट सोमवार है। इस बार सावन में पांच सोमवार आए। इस विषय में भी डिटेल से वीडियो है, आप एक बार विजिट जरूर कर लें। सावन सोमवार तो इतना शुभ होता है कि आप इस दिन कोई भी कार्य करें उसके शुभ फल ही मिलते हैं। और इस दिन व्रत रखते हैं शिव जी का, शिव जी की आराधना करते हैं। इस बार सावन सोमवार को श्रावण मास का समापन हुआ था और जो आरंभ हुआ था उसी दिन आरंभ भी हुआ था। जो पहला सोमवार आया था वो भी सावन के महीने के पहले तारीख को ही आया था। सावन सोमवार के व्रत और पूजन से हमारी सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। भोले शंकर तो भोले हैं और सावन का महीना उन्हीं का होता है। sawan purnima का व्रत और स्नान भी इस दिन है। इस दिन पूर्णिमा का व्रत है तो sawan purnima को स्नान, दान और व्रत करने से पूर्ण फलों की प्राप्ति होती है। पूर्णिमा के दिन बहुत से लोग सत्यनारायण भगवान की कथा करते हैं और इससे परिवार में सुख, शांति, समृद्धि आती है। हमेशा खुशियों का आना लगा रहता है। घर में माता लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। सर्वार्थ सिद्धि योग सभी कार्यों में सफलता के लिए होता है और रक्षाबंधन पर सर्वार्थ सिद्धि योग बन रहा है। ये योग पांच बजकर तिरपन मिनट से आठ बजकर दस मिनट तक रहेगा। अब बात करते हैं पांचवें शुभ संयोग की, जो है रवि योग। रक्षाबंधन वाले दिन रवि योग पांच बजकर तिरपन मिनट सुबह शुरू होगा और आठ बजकर दस ए एम तक रहेगा। इसमें सूर्य का प्रभाव बहुत अधिक होता है और इस योग में सभी दोष, सभी परेशानियां मिट जाती हैं, कोई भी अशुभ प्रभाव नहीं होता। जो शोभन योग है रक्षाबंधन के दिन शोभन योग पूरे दिन रहेगा। इसके हम स्वामी जो होते हैं गुरुदेव बृहस्पति होते हैं, जो शुभता के प्रतीक हैं। गुरुदेव बृहस्पति जहाँ पर होंगे वहां पर सभी कार्य अच्छे होते हैं। अब बात करते हैं भद्रा काल की कि भद्रा काल कब से कब तक है। तो रक्षाबंधन पर भद्रा काल सुबह पांच बजकर तिरपन मिनट से दोपहर में एक बजकर बत्तीस मिनट तक रहेगा। भद्रा काल के समय आपको राखी बांधने से परहेज करना चाहिए। क्यों करना चाहिए, क्या है इसके पीछे का कारण, अगर इस विषय में आप जानना चाहते हैं तो मैं ऊपर वीडियो आई बटन पर दे दूंगी, उस वीडियो को देख लें। उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगी, तो उस वीडियो को एक बार जरूर देखें। रक्षाबंधन की तारीख के विषय में मैं आपको बता ही चुकी हूँ कि 19 अगस्त को रक्षाबंधन बाद का पवित्र त्योहार है। और अगर शुभ मुहूर्त की बात करें तो आप रक्षाबंधन एक बजकर बत्तीस मिनट से रात नौ बजकर आठ मिनट तक किसी भी समय पर बांध सकते हैं। और इस साल रक्षाबंधन के लिए हमें पूरे साढ़े सात घंटे का समय मिल रहा है। अगर बहनें सुबह के समय अपने भाइयों से मिलने जाएं, शाम को वहां पर रुक के आराम से रक्षाबंधन का पर्व मना सकती हैं। अगर दूर भी जो बहनें हैं वो भी अपने भाइयों के साथ रक्षाबंधन का पर्व बहुत आराम से मना सकते हैं। तो ये थे रक्षाबंधन के विषय में जानकारी। आपको ये जानकारी कैसी लगी इस विषय में ज़रूर बताएं। और अगर वीडियो थोड़ी भी उपयोगी लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे सभी भाई बहनों तक ये जानकारी पहुंच सके। रक्षाबंधन पर क्या गिफ्ट दें, कौन सा गिफ्ट बहन को दें, कौन सा गिफ्ट भाई को दें, इन सभी विषयों पर मेरे चैनल पर डिटेल में वीडियो है, आप देख सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक कमेंट करें। आप सभी के लिए रक्षाबंधन का त्यौहार ढेर सारी खुशियाँ लाए। हैप्पी रक्षाबंधन।